वेलकम फ्रेंड्स, देखिए जो हमारा आज का ये वीडियो है इसमें हम बात करने वाले हैं the competition act, the competition act 2002 के बारे में। The competition act 2002 है, इसको हिंदी में बोलते हैं हम प्रतियोगिता अधिनियम 2002। प्रतियोगिता अधिनियम की बात कर लेते तो देखिए फ्रेंड्स, औद्योगिक दिक्कतों के लिए competition act 2002 से पूर्व की बात करें तो भारत में चलता था MRTP act 1969। लेकिन जब भारत सरकार ने एलपीजी की पॉलिसी यानी उदारीकरण, निजीकरण, भूमंडलीकरण जिसे हम बोलते हैं लेवलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन की नीति को अपनाया गया भारत में, तो MRTP act के प्रतिबंध के कारण जो है एलपीजी की नीतियाँ, जो पॉलिसी बनी थी एलपीजी के लिए, वो एलपीजी की नीतियों में कुछ दिक्कतें आ रही थी, जिसके कारण 2002 में सरकार competition act लेकर आई। लेकिन एमआरटीपी जो एक्ट है वह 28 अगस्त 2009 को रद्द किया गया था और 2002 में बनाया गया competition act जो है उसने इस MRTP act की जगह ले ली। देखिए फ्रेंड्स, MRTP act की बात करें तो MRTP act के बारे में मैंने विस्तार से आपको एक वीडियो बनाकर डाल दी है मेरे चैनल पर ही, आप डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक में डाल दूंगा, वहां से आप MRTP act के बारे में विस्तार से समझ सकते हैं। एमआरटीपी जो एक्ट है वह 1969 में जो बनाया गया था। अब 1969 में जब उसमें बनाया गया था तो उसके बाद उसमें काफ़ी सारे जो प्रावधान डाले गए थे और प्रावधान के साथ साथ उसमें प्रतिबंध भी बनाए, प्रतिबंध भी लगाए गए थे काफ़ी चीज़ के लिए। तो प्रतिबंध लगाए गए थे जिसके कारण जब भारत एलपीजी की पॉलिसी लेकर आया, एलपीजी की पॉलिसी को भारत ने अपनाया, तो उस समय क्या है कि जो हमारा जो एमआरटीपी जो एक्ट था वह कुछ परेशानियां खड़ी कर रहा था। तो परेशानी खड़ी करने के कारण जो सरकार ने सोचा इन परेशानियों को कैसे दूर किया जा सके, तो दूर करने के लिए जो सरकार लेकर आई तो competition act लेकर आई, तो competition act लेकर आई 2002 में। लेकिन जो MRTP act को 2002 में उसके आते ही तुरंत ख़त्म नहीं किया गया था, उसको ख़त्म किया गया था 2009 में, वह लागू रहा था। अब competition act की बात करें तो देखिए, competition act को संसद के द्वारा बात करें तो 2002 में पारित किया गया था संसद के द्वारा। संसद के दोनों सदन, लोकसभा और राज्यसभा दोनों से 2002 में पारित करवा लिया गया था। और जनवरी 2003 में राष्ट्रपति ने इस अधिनियम पर सिग्नेचर कर दिए, यानी इसको स्वीकृति दे दी। इस अधिनियम में 2007 में कुछ संशोधन किया गया था और संशोधन करने के बाद जो है MRTP act 1969 है उसको रद्द कर दिया गया 28 अगस्त 2009 के दिन। और इसको निरस्त करने के बाद जो competition act 2002 में बनाया गया था उसे लागू किया गया था the competition act 2002 के नाम से 1 सितंबर 2009 के दिन।
मतलब जब MRTP act को ख़त्म कर दिया गया था उसके बाद MRTP act की जगह द competition act है उसको लागू किया गया था और संपूर्ण भारत पर लागू किया गया था, केवल जम्मू कश्मीर को छोड़कर उस समय। फिलहाल की बात करें तो फिलहाल करंट में तो competition act जो है वह जम्मू कश्मीर पर भी लागू होता है, जब से धारा 370 को हटाया है तब से। अब बात कर लेते हैं MRTP act का जो उद्देश्य क्या था, उसको लाने का मुख्य उद्देश्य क्या था। तो देखिए द competition act की बात करें 2002 के जो ऑब्जेक्टिव की बात करें तो competition act जो है प्रति प्रतिस्पर्धा और प्रतिकूल प्रभाव पड़ने से रोकता है। प्रतिस्पर्धा पर जो है हमारा कंपटीशन है उस पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने से रोकता है, मतलब कंपटीशन जो है उसको बनाए रखता है, या नहीं कि कंपटीशन को ख़त्म कर दिया। इसने कंपटीशन को ला बनाए रखने के लिए इस एक्ट को लाया गया था। बाजार की प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देने के लिए, उसको बनाए रखने के लिए, मतलब प्रतिस्पर्धा बनी रहे, प्रतिस्पर्धा होगी तभी तो बस प्रतिस्पर्धा होगी तभी तो वस्तु के मूल्य में कमी आएगी और बस ग्राहक है जो है अच्छी मूल्य की वस्तु और कम दाम पर खरीद सकता है और कम दाम जो है एक कंपटीशन के होने के कारण ही हो सकता है। उसके बाद उपभोक्ता के जो हितों की रक्षा की जा सकती है इस एक्ट के द्वारा, कंपटीशन को बनाए रख सकते हैं और उपभोक्ता की रक्षा की जा सकती है। बाजार में मोनोपोलिक जो है उसको पनपने नहीं दिया जाएगा, मतलब एक अधिकारिता को पनपने नहीं दिया जाएगा इस एक्ट के तहत। इस एक्ट के तहत धारा तीन, चार, पाँच और छः जो उसके अंतर्गत इस एक्ट के कुछ बहुत इस एक्ट के कुछ सटीक हद तक मतलब कहा जाए तो द competition act का जो एक तरीके से हृदय कह सकते हैं हम इसको, जो पूरे competition act को जो है संभालता है वो धारा तीन, चार, पाँच, छः इसके अंतर्गत मुख्य बातों को समझाया गया है। इसके बारे में हम एक एक धारा के बारे में विस्तार से बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो पार्ट नंबर टू में। अभी हम वीडियो पार्ट नंबर वन में अभी हम आपको कुछ इतना ही बताएंगे उद्देश्य विशेषताओं के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, जो धारा तीन, चार, पाँच, छः उसके अंतर्गत प्रतिस्पर्धा रोधी करार जो दे दिए गए हैं, प्रतिस्पर्धा को जो रोकते हैं, इस प्रकार के जो समझौते हैं उस पर नियंत्रण किया जा सके, उस, उस उसके मतलब उस कंपटीशन के इस प्रकार के जो समझौते हैं उसको नहीं होने दिया जाएगा। इस एक्ट का मुख्य उद्देश्य था प्रधान स्थिति का दुरुपयोग नहीं किया जा सके, मतलब मोनोपोलिक जो है उसको बनाया न रखा जा सके, कंपटीशन को बनाए रखा जा सके, एक अधिकारिता पैदा न होने दी जाए। इस प्रकार के जो दुरुपयोग का प्रतिषेध, विलय।
और अधिग्रहण के द्वारा उपभोक्ता के हितों की रक्षा की जा सके। इस प्रकार की व्यवस्था का इसका मुख्य उद्देश्य था, मतलब इस प्रकार की व्यवस्थाओं को रोकना इसका मुख्य उद्देश्य था। अब बात करते हैं द कंपटीशन जो एक्ट है 2002, उसकी मुख्य विशेषताओं के बारे में, उसमें क्या-क्या फीचर हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस competition act में क्या-क्या फीचर हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो competition act की विशेषताएं, तो competition act 2002 का फोकस प्रतिस्पर्धा प्रमाणिक करने के लिए निम्नलिखित क्षेत्र की ओर था, और था। कौन-कौन से ऐसे समझौते जो भारत के भीतर प्रतिस्पर्धा पर प्रतिकूल प्रभाव डालते हैं, मतलब कंपटीशन को रोकते हैं, तो प्रतिस्पर्धा रोकते हैं, तो इस प्रकार की संभावना अगर पाई जाती है किसी समझौते के अंतर्गत, तो इस प्रकार के समझौते को यहाँ पर ख़त्म करार कर दिया जाएगा competition act के तहत। अर्थात एक अधिकारिता पैदा होने नहीं लगती है, पर उसको पैदा नहीं होने दिया जाता है इस एक्ट के तहत। तो अगर ऐसी प्रकार की कोई समझौता कर रहा है जिससे एक अधिकारिता पनप सकती है, तो ऐसे समझौतों को प्रतियोगिता अधिनियम 2002 के अंतर्गत जो है निषेध माना गया है। यदि कोई उद्यम अनुचित था या भेदभावपूर्ण शर्तों से लागू किया गया था, अर्थात माल और सेवाओं के उत्पादन की सीमित प्रतिबंधित करता था, मतलब उस पर प्रतिबंध लगाता था, रिस्ट्रिक्शन रिस्ट्रिक्टिव करता था, उसे रोकता था किसी माल सेवा की पूर्ति को, तो इस प्रकार के प्रतिबंधों को भी, इस इस प्रकार के अनुबंधों को भी है जो है रोकना इस competition act का कार्य था, इसका मुख्य विशेषता थी। यदि बात करें, यदि भारतीय कंपनी ने में ऐसी कंपनियों का मिश्रण हो रहा है, मतलब कोई विदेशी कंपनी भारत में आकर ऐसी कंपनियों का मिश्रण किया हो, हो रहा है, मतलब उस ऐसी कंपनियों से अमलगमेशन होने जा रहा है या होने हो गया है, तो उस प्रकार उसके बाद पता चलता है जिससे प्रतिस्पर्धा प्रभावित हो रही है या प्रति प्रतिस्पर्धा जो कंपटीशन है वह प्रभावित हो सकता है, एक अधिकारिता पैदा हो सकती है या हो रही है, तो इस प्रकार का जो मिश्रण है, जो अमलगमेशन है, उसको रोकता है द competition act, इसकी विशेषता है। वहीं बात करें प्रतियोगिता के मुद्दों के बारे में जागरूकता, प्रशिक्षण, प्रतियोगिता की वकालत करने की जिम्मेदारी भारतीय competition act कमीशन जो है उसका कंपटीशन कमीशन है उसकी होती है। तो मतलब लोगों को जागरूक करने की, उसको प्रशिक्षण करने की और वकालत करने की जिम्मेदारी जो है वो इंडियन कंपटीशन कमीशन की है, इसलिए इंडियन कंपटीशन कमीशन भी इस एक्ट के अंतर्गत बनाया गया है।
इसी प्रकार से फ्रेंड्स देखिए कंपटीशन कमीशन की बात करें तो हमारा जो MRTP act है उसमें भी कमीशन चलता था। तो मतलब ये शिकायतों का निवारण संस्था है जिसमें शिकायत निवारण की जाती थी। अब कम MRTP act के अंतर्गत शिकायत निवारण की बात करें तो देखिए फ्रेंड्स MRTP act के अंतर्गत जो मोनोपोलिक ट्रेड प्रैक्टिसेस थी, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस थी और रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस थी, यानी एक अधिकारता व्यापार प्रथा, अनुचित व्यापार प्रथा और प्रतिबंधात्मक व्यापार प्रथा जो थी उससे संबंधित जो भी शिकायत होती थी ना, वो सभी शिकायत MRTP monopolic restrictive trade practice commission जो था वह संभालता था। मतलब उसके अंतर्गत हम शिकायत कर सकते थे। वहीं उसकी जांच पड़ताल की बात करें, जो मोनोपोली रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस थी उसके अंतर्गत जो कमीशन था उस कमीशन के पास अगर कोई मामला आता था तो उस मामले की जांच की बात करें तो जांच पड़ताल का कार्य करता था D R D G I R यानी director general of investigation registration जो नामक संस्था थी वह इसकी जांच करती थी। अब competition act में इनकी जगह कौन सी संस्थाएं लेकर आए गए हैं तो देखिए देखिए कि competition act 2002 के अंतर्गत जो है cci यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के पास इस प्रकार की व्यवस्था की गई है। मतलब जो competition act के जो मामले हैं वो मामले जो है competition act के अंतर्गत cci संभालेगी। वहीं cci इन मुद्दों को संभालेगी। उनके अंतर्गत जो जांच पड़ताल का कार्य है, जो इसके अंतर्गत कोई मामला आता है तो उसके अंतर्गत जांच पड़ताल का कार्य है कि वाकई में competition act जो कंपटीशन प्रभावित हो रहा है किसी उद्योग के मिश्रण होने से, किसी उद्योग के जो है मिश्रण होने, अमलगमेशन होने के कारण कंपटीशन जो प्रभावित हो रहा है या नहीं हो रहा है, इस प्रकार की जो जांच है या फिर उन्होंने जो अनुबंध किया है, किसी फर्म ने मिलकर जो अनुबंध किया है उससे क्या वाकई में competition act प्रभावित हो सकता है। इस प्रकार के जो मामले बनकर जो कोई मामले अगर सी cci के पास आते हैं कोई, तो उन मामलों की जांच के लिए जो संस्था बनाई गई है वो बनाई गई है C O M P A T. C O M P A T नामक जो संस्था बनाई गई है जिसका नाम बात करें तो कंपटीशन अपीलिएट ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल यानी कोर्ट है एक प्रकार का, उस प्रकार की जो व्यवस्था बनाई गई है। तो इस प्रकार के जिसे हम बोलते हैं हिंदी में प्रतियोगिता अपीलीय न्यायाधिकरण, जो इस प्रकार के मामलों की जांच करता है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आई होप आपको जो एम आर जो competition act है उसके बारे में जो शिकायत निवारण संस्था और आपको जो इसकी विशेषताएं, इसके लक्षण और MRTP act क्या है, कब लाया गया था, इसके बारे में आपको विस्तार से समझ में आ चुका होगा। फ्रेंड्स आगे की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो competition act है उसके अंतर्गत जो धारा तीन चार पाँच और छः जो है, तीन चार पाँच और छः, उनके बारे में विस्तार से बात करने वाले हैं। तो मतलब इसके अंतर्गत जो competition act है इसका मुख्य जो किस चीज़ पर रोक लगाता है, मेन क्या क्या बात है इसकी, जो competition act की मुख्य बात किन बातों पर ये competition act फोकस करता है, इस बात के जो मुख्य जो बातें हैं वो धारा तीन चार पाँच छः में लिखी हुई है। जो प्रत्येक धारा के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे फ्रेंड्स वीडियो पार्ट नंबर टू में। तब तक के लिए धन्यवाद।